हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से शिक्षक भर्ती का नया विज्ञापन जारी किया गया है। इस वीडियो में हम तीन राज्यों की vacancy को कवर करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि नवोदय विद्यालय में जो है, जो रीजनल ऑफिसेज हैं, जैसे कि भोपाल रीजन है, चंडीगढ़ रीजन है, हैदराबाद रीजन है, तो इसके अंतर्गत जो है स्टेट या यूटी आते हैं। पिछले वीडियो में हमने आठ राज्यों की vacancy को कवर किया था, जिसमें हैदराबाद रीजन के अंतर्गत जैसे आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, अंडमान निकोबार है, कर्नाटक, केरला है, जो साउथ के स्टेट हैं, तो वहां पर जो है आप आवेदन कर सकते थे। उसमें बाहरी राज्य के कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को ये सजेशन दिया था कि आपके राज्य में ही जब vacancy आती है तो उसे फिल करेंगे तो आपको इससे ज्यादा फायदा रहेगा, आपको अपने ही राज्य में नौकरी करने का अवसर रहेगा। जैसे जयपुर रीजन के अंतर्गत दिल्ली, हरियाणा, rajasthan राज्य आते हैं, तो ये तीनों राज्यों के कैंडिडेट जो है जयपुर रीजन के अंतर्गत जब vacancy आती है तो उसमें आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम नए विज्ञापन की बात करेंगे और उसमें कितने राज्य आएंगे। इसी तरीके से जैसे लखनऊ रीजन है तो उसमें उत्तर प्रदेश और उत्तरांचल आते हैं। पुणे रीजन की जो है vacancy निकल चुकी है, महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, तो ये स्टेट उसमें आ रहे थे। अभी आप अपने राज्य का जो है वो बिल्कुल vacancy पर नजर रखें और धीरे-धीरे जो है वो बिल्कुल विज्ञापन जैसे ही जारी होते हैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया ही जाएगा। यहाँ पर जो है आप लोगों को सैलरी 42,250 आपको यहाँ सैलरी मिलती है, plus free residence and food भी अवेलेबल यहाँ होगा और आवेदन की कोई फीस भी नहीं लग रही है। तो ऐसे में जो है आप बिल्कुल आवेदन करें। आपका सब्जेक्ट है, आपके राज्य की vacancy जैसे ही आती है तो बिल्कुल आप आवेदन कर ही दें। आयु सीमा भी जो है वो बिल्कुल सही है, 50 वर्ष तक के कैंडिडेट जो है वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। और जो भी कैंडिडेट, अ, नवोदय विद्यालय में पहले पढ़ा चुके हैं, एक्स, अ, जो NVS टीचर्स हैं, तो उनकी ऊपरी आयु सीमा जो है वो 65 वर्ष है। तो अभी जो है कवर कर लेते हैं नए तीन राज्य जहां से vacancy का विज्ञापन जारी किया गया है। सबसे पहले आप लोगों को सैलरी ही जो है बता देते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की जो सैलरी है 35,750 नॉर्मल स्टेशंस की रहेगी और 42,250 हार्ड स्टेशंस की रहेगी। तो इनमें क्या अंतर है ये मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बता ही दिया था। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की जो है 34,125 नॉर्मल स्टेशंस में रहेगी और 40,625 ये हार्ड स्टेशंस की सैलरी है। तो सैलरी के साथ में जो है आप लोगों को रेजिडेंस भी जो है फ्री है, फूड भी जो है आप लोगों को फ्री अवेलेबल हो रहा है। तो इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है वो बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए। ये जो vacancy है कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर है, परमानेंट vacancy आने में टाइम है, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर आवेदन करें। रिटन एग्जाम भी नहीं है, केवल इंटरव्यू है। इंटरव्यू की date भी जो है पहले से ही डिसाइड कर दी गई है। तो मैं आप लोगों को अभी बता देती हूँ, जैसे कि आप लोग आवेदन करेंगे तो आवेदन करने के लिए यहाँ पर जो है लिंक दिए हुए हैं। जैसे पीजीटी में अगर आप आवेदन करेंगे तो इस लिंक पर क्लिक करेंगे, टीजीटी के लिए आवेदन करेंगे तो इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, ठीक है। सोलह चार दो हजार चौबीस से लेकर छब्बीस चार दो हजार चौबीस रात ग्यारह बजे तक। तो आपके पास जो है पहले जो है ये पीडीएफ फाइल ओपन नहीं हो रही थी, इस वजह से वीडियो नहीं बना। तो 26 अप्रैल 2024 तक आप आवेदन करें रात के 11 बजे तक। अभी समय है, आराम से आप आवेदन कर सकते हैं। केवल इंटरव्यू रहेगा, इंटरव्यू रहेगा 16 मई 2024, तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। किस रीजन के अंतर्गत आई है vacancy, दोबारा से बता दूं, कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर vacancy है ये, काफी अच्छी vacancy है, परमानेंट vacancy आएगी, तो उसके लिए भी जो है आप लोग रेडी रहेंगे। आप पढ़ाएँगे, आपका सब्जेक्ट भी काफी अच्छा होगा और साथ में और सुविधाएँ भी आपको मिलेंगी, ठीक है। तो पीजीटी एंड टीजीटी ये है भोपाल रीजन। तो भोपाल रीजन के अंतर्गत कौन-कौन से स्टेट हैं ये आपको बता दें। तो भोपाल रीजन के अंतर्गत जो स्टेट हैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एंड ओडिशा। यहाँ पर बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे लगता है कि अगर कोई कैंडिडेट जो है इन स्टेट के आसपास है तो आवेदन इसलिए कर दें क्योंकि कोई फीस भी नहीं है और आपके राज्य में निकलेगी, उससे पहले आप जो है इंटरव्यू देख लेंगे, कैसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप पहले से ही रेडी रहेंगे, ठीक है। तो जब कोई फीस नहीं है तो बिल्कुल आवेदन करें। जिनकी इच्छा है कि दो तीन राज्यों के आसपास के राज्यों के अगर फिल कर सकते हैं तो फिल करिएगा। टीजीटी हिंदी की vacancy जैसे मध्य प्रदेश में 10 vacancy है, छत्तीसगढ़ में 11 है और ओडिशा राज्य में 9 है। इसी तरीके से इंग्लिश में 15 vacancy मध्य प्रदेश में है, छत्तीसगढ़ की 7 है और 15 ओडिशा राज्य की है। टीजीटी मैथमेटिक्स की, साइंस की, social science, Odia, computer science, computer science में सबसे अधिक जो है vacancy है मध्य प्रदेश में 54। TGT physical education male female की vacancy, म्यूजिक, आर्ट, लाइब्रेरियन की vacancy है, वोकेशनल टीचर की भी vacancy है। पीजीटी में सब्जेक्ट देखें, Hindi, English, maths, physics, chemistry, biology, computer science, history, geography, economics and commerce. Number of vacancy कितनी है स्टेट वाइज वो आप देख सकते हैं। लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा ताकि आप आराम से जो है इसे पढ़ें और आवेदन करें। अपर एज लिमिट आपको बता ही दी है, 50 वर्ष है upper age limit for all categories of teachers और 65 ईयर जो है एक्स NVS टीचर्स के लिए। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है।
ये ध्यान में रखें, using one email ID application can be submitted for one post only. एक पोस्ट के लिए one email ID application. Okay, next जो है देखिए, अभी स्कूल आप देख लें, जैसे मध्य प्रदेश है तो इसमें जे, जे एन वी रतिबाद डिस्ट्रिक्ट भोपाल, एक तो ये स्कूल है, तो इसमें किस सब्जेक्ट की vacancy है ये आप देख लें। जैसे Hindi, English, maths, physics, chemistry, biology, ये पीजीटी के टीचर्स के लिए है। Hindi, English, maths, science, art and vocational teachers की जो है टीजीटी में है। उसके बाद जो दूसरा स्कूल है जेएनवी श्यामपुर डिस्ट्रिक्ट शियोड, इसमें पीजीटी में history, geography, economics, commerce, computer science and TGT में social study, computer science, physical education teacher male and female दोनों की है। नेक्स्ट जो है छत्तीसगढ़ राज्य में जो स्कूल है जेएनवी रायपुर में है जो, उसके बाद उड़ीसा राज्य में कटक में है, ठीक है, किस सब्जेक्ट की है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ऐसा नहीं है जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से पढ़ना है, उसके बाद ही जो है फॉर्म अप्लाई करना है। इंटरव्यू रहेगा केवल, रिटर्न एग्जाम नहीं होगा। क्वालिफिकेशन जो है पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए आपके पास जो है मास्टर डिग्री 50% मार्क्स के साथ में होनी चाहिए। अनुभव जो है यहाँ पर कंपलसरी नहीं है, बिल्कुल फ्रेशर जो है बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री 55% मार्क्स के साथ में होनी चाहिए, बीएड आपके पास होना चाहिए, हिंदी इंग्लिश जो है वो पढ़ाने का यहाँ रहेगा, ठीक है। तो English medium candidate, Hindi medium candidate सभी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे केंद्रीय विद्यालय में उसी तरीके से नवोदय विद्यालय में। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए एमएससी कंप्यूटर साइंस IT, IT या एमसीए वाले या एमई या एमटेक कंप्यूटर साइंस आईटी वाले, इसमें जो है इन्होंने नवोदय विद्यालय में जो है कंप्यूटर साइंस पीजीटी में बीएड बिल्कुल मांगा है। और टीजीटी के लिए जो है आपके पास graduation plus BEd CTET, CTET paper two आपका क्वालिफाई होना चाहिए, बीएड होना चाहिए, हिंदी इंग्लिश में पढ़ाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। और इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना होगा, इस चीज से बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि यहाँ हिंदी इंग्लिश दोनों ही चलती है। तो सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर जो है आप देखेंगे लेटेस्ट सर्कुलर में, तो यहाँ मोर सर्कुलर पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ आपको देखना है date, यहाँ नीचे है advertisement contractual appointment of TGT PGT session 2024-25, ठीक है। तो ये पीडीएफ फाइल है और इस पर क्लिक करेंगे तो पूरी जो है आपके पास ये नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो इसको पढ़ेंगे और उसके बाद ही जो है लिंक पर क्लिक करके आवेदन करेंगे। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट vacancy के साथ। और भी vacancy आती है तो आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। Thank you.